हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग जानेंगे इस वीडियो में स्विंग स्टेटर rmc प्लांट के बारे में। मॉडल नंबर है cp18 है और ये ऑयल डिटेलिंग के बारे में मैं बताऊंगा। पिछली वीडियो में दो बनाया हूँ, cp30 के नाम से और cp45। Video का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप लोग देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो की तरफ। पैन मिक्सर है, पैन मिक्सर में sp220 के नाम से जाएगा ऑयल ग्रेड, सात लीटर जाएगा। फर्स्ट सर्विस 500 घंटे में और फिर उसके बाद लगातार 2000 घंटे में आप लोगों को डालना है। चलिए आगे, ये स्किप है, स्किप मोटर का गियर बॉक्स sp220 के नाम से आएगा। इसमें जाएगा चार लीटर, पहला सर्विस पाँच पाँच सौ घंटे में, फिर दूसरी सर्विस यानी लगातार 2000 घंटे में करना है। चलिए नेक्स्ट, अब आ जाइए इसको कन्वेयर में। इसको कन्वेयर में आपको डालना है VG220, जैसा पिछली वीडियो में बताया था। इसमें जाएगा दो लीटर, पहला सर्विस 500 घंटे में और फिर उसके बाद 2000 घंटे में करना है। तो चलिए दूसरा, अभी आ जाइए कंप्रेसर में। कंप्रेसर ऑयल जैसा है जाता है वैसा सब में जा रहा है। Compressor oil 0.5 litre, first service 150 घंटे में और फिर उसके बाद 250 घंटे में। ये मैं दोस्तों इसलिए अलग-अलग बता रहा हूँ कि ताकि थोड़ा जो है इसका अलग-अलग रहता है, क्वांटिटी अलग रहता है, ग्रेड अलग रहता है, इसीलिए मैं स्टेप बाय स्टेप जो है मैं वीडियो बना रहा हूँ ग्रेड वाइज यानी मॉडल वाइज कि cp18 में क्या जाता है, cp30 में क्या जाता है, cp45 में। तो चलिए आगे, FRL है। FRL में कुछ खास नहीं है, जैसा मैं पिछले वीडियो में बताया था। सर्वो 32 के नाम से जाएगा ऑयल ग्रेड, क्वांटिटी जाएगा 0.5 आधा लीटर, और ये एज ए रिक्वायर्ड है। इसमें कोई लीटर वीटर कोई ऐसा यानी 500 घंटा 200 घंटा ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। जैसा आपका ये लेवल है FRL में रहता है ऑयल, तो देखते हुए मिनिमम लेवल आ जाए तो इसमें टॉपअप कर सकते हैं या तो पूरा फुल कर सकते हैं आधा लीटर। तो चलिए नेक्स्ट पॉइंट, अभी आ जाइए इसके प्रोब समर में यानी गर्मी के सीज़न में, तो कार्डियम, कार्डियम कंपाउंड सर्वो कोट 190 जाएगा। ये एज ए रिक्वायर्ड है, इसमें कोई ऐसा ज़रूरी नहीं है कि दो घंटे में, एक घंटे में, पाँच घंटे में, 200 घंटे में, ये जैसा रिक्वायरमेंट रहेगा वैसा आपको ऑयल इसकी प्रोब में लगाना है। चलिए नेक्स्ट, अभी ये क्या बता रहा है, विंटर का बता रहा है, यानी ठंडी के सीज़न में ये जाएगा, सिर्फ कोड जो है ये चेंज हो जाएगा 140 के नाम से एज ए रिक्वायर्ड, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट। ये कंप्रेसर ऑयल, कंप्रेसर ऑयल है, सक्शन फिल्टर में जाता है 0.15। इसको जो है वीकली चेंज करना है। जो कंप्रेसर में सक्शन जो लगा रहता है फ़िल्टर, उसमें डाला जाता है, तो इसमें 0.15 वीकली आपको डालना है।